तो नमस्कार दोस्तों, और आज की इस वीडियो में हम जो है अभ्यास करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 प्रश्नों पर। साथ में मैं अपनी तरफ से एक्सप्लेनेशन भी दूंगा, आप वीडियो पूरा देखिए और किसी प्रश्न पर आपको ऐसा लगता है मैंने गलत जवाब दिया है तो नीचे ज़रूर आप कमेंट कीजिए। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब। और चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो करते हैं स्टार्ट। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यदि मैं कहीं वीडियो में बोल डालूं कि ये होना चाहिए, इसका मतलब ये कंफर्म है, लेकिन फिर भी 100 में 2% जो है गलती होने के चांसेज हमेशा रहते हैं। मैं कहीं से आंसर की लेकर नहीं बताता हूँ, या दूसरी भाषा में कहें कि आंसर भी रखता भी हूँ तो मैं उसको वीडियो ख़त्म होने के बाद बाद में चेक करता हूँ। अगर किसी प्रकार से गलती है तो मैं बाद में उसको करेक्ट करता हूँ। वीडियो अपलोड करने के पहले पूरी तरीक़ा से करेक्ट करके अपलोड करता हूँ, तो आप इस चीज़ के बारे में समझ लेंगे। दूसरा, मैं बीच बीच में आपको एक्सप्लेन करता हूँ, उसको आप अच्छे से समझिए। फिर भी अगर किसी क्वेश्चन में आपको लगता है कि मैंने क्वेश्चन नंबर बावन है उसका गलत आंसर बता दिया है, तो आप मुझे नीचे ज़रूर कमेंट कर दीजिए, मैं उसको फिर से रीचेक करके आपके लिए बता दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है लिया गया है दो तीन साल पहले का, शिक्षण अभिरुचि का है ये, और ये कहना चाहिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत ही आता है। अगर आप D Ed, B Ed, C G TET, C C TET, central TET, शिक्षक परीक्षा, ये सभी कोई भी एग्जाम दिला रहे हो तो ये आपके लिए आवश्यक होने वाली है, महत्वपूर्ण होने वाली है। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अनुदेशात्मक सामग्री है। देखिए, अनुदेशात्मक आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर देखिए, इंस्ट्रक्शनल ओवरहेड प्रोजेक्टर। अरे भाई सिंपल सी बात है, बच्चों को ओवरहेड प्रोजेक्टर से पढ़ाते हैं भाई, ऑडियो कैसेट से पढ़ाते हैं, मुद्रित सामग्री भी से भी इंस्ट्रक्शन देते हैं हम। सबसे मतलब, मतलब सही आंसर है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी क्या चीज़ है, ये क्या चीज़ है छोड़िए। ट्रांसपेरेंसी का मतलब है जैसे कि आर पर दिखने वाला जो है ट्रांसपेरेंट बोलते हैं, उसी से बना हुआ है, ठीक है। बच्चे के आक्रामक व्यवहार को सुधारने के लिए सबसे प्रभावशाली तरीका क्या है? ऐसे क्वेश्चन में मैंने हमेशा बोला है कि हमेशा बच्चे के पक्ष में आंसर दीजिए, और बच्चे के पक्ष में आंसर है ये है, बाकी सब क्या है, दंड देना। और हम बाल केंद्रित शिक्षा में हैं तो दंड तो आप दे ही नहीं सकते। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सेवाकालीन प्रशिक्षण को अधिक प्रभावी बनाया जा सकता है। देखिए, सेवाकालीन प्रशिक्षण को अधिक प्रभावी बनाया जा, सेवाकालीन मतलब आप ऑलरेडी सर्विस में हैं, पहले से तैयार प्रशिक्षण जो है, इसे एक आवासीय कार्यक्रम बनाना, सहयोगी दृष्टिकोण का प्रयोग करना, प्रशिक्षण अनुवर्ती प्रक्रियाओं का अभ्यास, practising training follow up procedure. तो इसे का ये सब चीज़ नहीं, सही आंसर ये है प्रशिक्षण अनुवर्ती प्रक्रियाओं का अभ्यास, ये सही आंसर है। छात्र केंद्रित शिक्षा के लिए खाली स्थान के लिए है। छात्र केंद्रित कक्षा जो है आ, किसके लिए है? तो देखते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता को संबोधित करने, शिक्षक केंद्रित व्याख्यान को कम करने। देखिए छात्र मतलब बाल केंद्रित शिक्षा है ना, पूर्व ज्ञान का प्रत्यास्मरण करने के लिए, पूरी कक्षा को शामिल करने। ये सही आंसर ये बन रहा है, व्यक्तिगत विभिन्नता को संबोधित करने के लिए। अगला बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम शैली का उदाहरण है? क्या है? अधिगम शैली का उदाहरण है। दृश्यात्मक, संग्रहण, तथ्यात्मक और स्पर्शनीय अधिगम शैली, ठीक है ना, लर्निंग स्टाइल। तो लर्निंग स्टाइल ये विजुअल है, ठीक है। आप किसी भी बच्चे को आ, कोई भी चलचित्र दिखाकर आप उसको सिखा सकते हैं कोई चीज़, इसका तात्पर्य ये है। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा प्रक्षेपित सामग्री के अंतर्गत आता है? क्या है? प्रक्षेपित सामग्री के अंतर्गत आता है। देखिए प्रक्षेपित मतलब क्या है? प्रोजेक्टेड एड, श्याम पट, चित्रावली, अधिपारदर्शक, लाल पेन और ग्लोब। तो यहाँ पर श्याम पट प्रक्षेपित सामग्री के श्याम पट, चित्रावली, अधिपारदर्शक, लाल पेन, ग्लोब, ये सही आंसर है सी। मैंने ये चेक करके बताया है, ये मेरे को एक्चुअल में कंफ्यूजन था। अगला बढ़ते हैं, छात्रों की सीखने से संबंधित समस्या का उत्तम उपाय है। सीखने से संबंधित समस्या है उनको ना, लर्निंग, लर्निंग में प्रॉब्लम, कड़ी मेहनत के लिए सुझाव, पुस्तकालय में परीक्षा, निजी ट्यूशन के लिए सुझाव, निदानात्मक शिक्षण, ये सबसे आता है। और याद रखिए ये टर्म्स ऑफ तो आप याद रखिए ही रखिए, निदानात्मक टीचिंग। अब देखो ये भी मैं बता देता हूँ आपको कि निदानात्मक शिक्षण क्या है। जैसे डॉक्टर होता है ना, डॉक्टर क्या करता है, ब्लड टेस्ट करता है, उसके बाद पता चलता है कि इसको मलेरिया है, और उसके बाद जो है वो क्या करता है, उसका मलेरिया का इलाज करता है। निदानात्मक शिक्षण भी ऐसा है, आपको जो है मूल्यांकन लेकर बच्चे के मेन जो प्रॉब्लम है उसको समझना है। आप वो तारे ज़मीं पर वाला एग्जाम्पल ले सकते हो, बच्चे को डिसलेक्सिया से वो पीड़ित था, तो इस तरह से बच्चे के प्रॉब्लम कहाँ पर है उसको हमको समझना है और उसके बाद फिर उसी के हिसाब से हमको क्या करना है, उसका इलाज करना है। तो ये चीज़ क्या कहलाता है, डायग्नोस्टिक टीचिंग। शैक्षिक अनुदेशन का सबसे प्रभावी साधन है। The most effective means in educational instruction is दृश्य साधन सब दृश्य। ये सही आंसर सी होना चाहिए मेरे ख्याल से, श्रव्य दृश्य साधन करेक्ट, बिल्कुल श्रव्य दृश्य साधन ही होगा और कहीं पर नहीं है, कंफ्यूजन नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तो देखिए, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। यह परिभाषा किसने दी है? यह परिभाषा दी है स्किनर ने। ठीक है, वैसे मैं आपको बता दूं, स्किनर, प्याजे, वाइगोत्स्की है और बी एस ब्लूम है। इन चारों पांचों के ना कथन को आप जो है नोट कर लीजिए क्योंकि पूछा ही जाएगा। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, बी एफ स्किनर ने कहा था। निम्नलिखित से कौन प्रभावी स्कूल अभ्यास का एक उदाहरण है? प्रभावी स्कूल अभ्यास, ठीक है, निरंतर मूल्यांकन, शारीरिक दंड, व्यक्तिगत शिक्षा, प्रतिस्पर्धी। देखो, प्रभावी स्कूल अभ्यास का एग्जाम्पल इफेक्टिव स्कूल प्रैक्टिस, इसका सही आंसर है व्यक्तिगत शिक्षा। आगे बढ़ते हैं। प्रकृति पोषण खाली स्थान विवाद संदर्भित करता है। The nature nature the nature neutral कहना चाहिए, टिबेट डिफर्स टू, सही आंसर इसका है अनुवांशिकी और वातावरण। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्तम उपलब्धि परीक्षण की विशेषता नहीं? उत्तम उपलब्धि परीक्षण, ठीक है, अचीवमेंट टेस्ट, क्या बच्चे ने सीखा, अर्जन किया, उसका जो है विशेषता ने विश्वसनीयता होना चाहिए, वस्तुनिष्ठता होना चाहिए, अनिश्चितता, ये सही आंसर है। बासठ का सी दिख रहा है, अनिश्चितता नहीं होना चाहिए, बाकी ऑब्जेक्टिवली होनी चाहिए, रिलायबिलिटी होना चाहिए उसमें, और वैलिडिटी तो होना ही होना चाहिए क्योंकि एग्जाम है। अगला देखिए, निम्नलिखित में कौन सा उपयुक्त रचनात्मक मूल्यांकन का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त रचनात्मक मूल्यांकन का कार्य नहीं है? तो देखिए, मुक्त प्रश्नावली, परियोजना, अवलोकन, छात्रों की रैंकिंग। रचनात्मक मूल्यांकन देखिए, असेसमेंट टास्क, ये हम लोग आज कल लेते हैं। ठीक है, तो इसका मूल्यांकन कार्य नहीं है। तो बाल केंद्रित शिक्षा शिक्षा कहता है छात्रों को किसी प्रकार से रैंकिंग मत दो, इससे जो है उनमें एक प्रकार से अहम की भावना जागृत होती है। किसी बच्चे में कमी है तो उसको आप सुधारिए, न कि उसको गधा, कम गधा, होशियार, ज़्यादा होशियार इसमें विभक्त कीजिए। तो छात्रों के रैंकिंग इसमें गलत आंसर है, सॉरी सही आंसर है। चौसठ चौसठ यदि किसी शिक्षक को उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में विशेषता विश्वसनीयता स्थापित करनी है तो उसे खाली स्थान होना चाहिए। देखो, उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में क्या करना है, उसको विश्वसनीयता स्थापित करना है, तो उसको जो है होना चाहिए वस्तुनिष्ठ। इसका क्या तात्पर्य है, मान ली जाए चार बच्चे हैं, एक बच्चा उसका घर का है कहना चाहिए, उसका बेटा ही है। अगर वो जो है मान ली जाए ऐसा आंसर दे जिसके दस लाइन लिखना है, तो दस दस चार बच्चे हैं, चारों बच्चे अलग अलग लिखेंगे, वो अलग अलग आंसर दे सकते, अलग अलग आंसर दे देंगे वो लोग। तो जो टीचर है वो अलग अलग मार्किंग कर सकते हैं, जबकि अगर वस्तुनिष्ठ हो तो सही माने सही, गलत माने गलत। तो इसीलिए जितनी भी परीक्षाएं उसमें वस्तुनिष्ठ जो है वो क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो बस विश्वसनीयता स्थापित करने के लिए क्या करना पड़ेगा, वस्तुनिष्ठ होना चाहिए। तो सही आंसर क्या होगा आपका, सी होगा। पैंसठ देखिए, समान शैक्षिक अवसर का अर्थ है, समान शैक्षिक अवसर का अर्थ है, देखो शिक्षा का वह प्रकार समान नहीं, नहीं प्रत्येक बच्चे के लिए शैक्षिक मानकों की समानता नहीं, सभी बच्चों को शिक्षा प्राप्त करने का समान अवसर। सही आंसर ये है, सभी बच्चों के लिए शिक्षा प्राप्त करने का समान अवसर। एनसीएफ 2005 के अनुसार सीखने का स्वरूप, एनसीएफ 2005 डॉक्यूमेंट को अच्छी से पढ़िए आप, इसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया है, मैंने आई बटन पे लगा दिया है, आप देख लीजिए वहाँ से। एनसीएफ 2005 को सीखने का अवसर खाली स्थान है, तो इसका सही आंसर है ये देखो, ये जो चीज़ें हैं ना ये निगेटिव हैं, तो इसके लिए याद करने की जरूरत नहीं, ये पॉजिटिव आंसर है। तो सही आंसर क्या होगा, सक्रिय सामाजिक, सक्रिय तथा सामाजिक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से एक विद्यालय के लिए सबसे बड़ी समस्या है, विद्यालय के लिए सबसे बड़ी समस्या है तो वित्त का अभाव, अच्छे बुनियादी ढांचे का अभाव, अच्छे शिक्षकों का अभाव। सही आंसर है अच्छे शिक्षकों का। याद रखिए ना, कोई भी विद्यालय उसके शिक्षकों के कारण महान होता है, ना कि बड़े बिल्डिंग से कोई महान बन जाता है। आजकल ऐसी हो रहा है, लेकिन बहुत सारे पालक ऐसा करते हैं, बड़ा बिल्डिंग है तो बच्चे को भेज देते हैं, उसके पास पता ही नहीं उनको कौन पढ़ाने वाला है कि नहीं है। मैंने कई सारे इंग्लिश मीडियम स्कूल देखे हैं जो बारहवीं कक्षा पास जो पास आउट जो है विद्यार्थी, उनको यहाँ टीचर मैडम और अपॉइंट कर लेते हैं और आता जाता कुछ नहीं उनको। तो ये चीज़ है, कोई भी स्कूल जो है महान अपने शिक्षकों के कारण होता है। वंचित समूह को छात्रों को सामान्य छात्रों के साथ पढ़ाया जाना चाहिए, इसका तात्पर्य है, इसका तात्पर्य जो है समावेशी शिक्षा है, इसको याद रख लीजिए ना, समावेशी शिक्षा है, सभी को जो है आप साथ में रख के पढ़ाएंगे, ठीक है। वंचित समूह का तात्पर्य फिजिकल या मेंटल डिसेबिलिटी वाले छात्र नहीं है, याद रखिएगा। एनसीएफ 2005 की उत्पत्ति खाली स्थान से हुई है। हाँ देखिए दूसरा क्वेश्चन है जो एनसीएफ 2005 से लिया गया है। एनसीएफ 2005 की व्युत्पत्ति खाली स्थान में से हुई, ये कंस्ट्रक्टिविज्म से हुई है, रचनावाद से हुई है, ठीक है। मनोविज्ञान प्रभाव में निम्न से किसका अंग था? दर्शन, तर्क, भौतिक और समाज। ये सही आंसर है दर्शन शास्त्र। आगे बढ़ते हैं, यूनेस्को प्रकाशन के दिए व्याख्यान के अनुसार शिक्षक की व्यावसायिक आवश्यकताएं खाली स्थान हैं।
कि दिए गए व्याख्या के अनुसार शिक्षक व्यवसाय के उसका शिक्षण व्यूह रचनाओं में नवाचार से विषय में दक्षता, व्यवसाय के प्रति नए, यही होना चाहिए जस्टिस फॉर प्रोफेशन, और यही सही है। मैंने चेक भी कर लिया। आगे बढ़ते हैं। मूल्य प्रत्येक मनुष्य में निहित है, यह खाली स्थान में परिलक्षित होता है। प्रत्येक व्यक्ति, यह आदर्शवाद है, आइडियलिज्म है। ठीक है, सही आंसर है डी। आगे बढ़ते हैं। एक चिंतनशील शिक्षक शिक्षक जो है क्या करता है, देखिए कक्षा में खाली स्थान स्थिति का सृजन करता है। व्याख्यान सुनना, शिक्षक के उद्घाटन से नोट्स लेना, कक्षा में अंतःक्रिया को बढ़ाना, यही सही आंसर मेरे को लग रहा है। विद्यार्थियों एवं शिक्षकों के मध्य अंतःक्रिया को बढ़ाना, बिल्कुल उनके बीच जो इंटरेक्शन है उसको जो है बढ़ाना। करेक्ट आंसर है डी। निम्नलिखित में से किसमें शिक्षण कौशल समाहित है? शिक्षण कौशल, ठीक है, मतलब टीचिंग स्किल। तो श्याम पट लेखन बिल्कुल, प्रश्न पूछना भी बिल्कुल सही है, व्याख्या एक्सप्लेन करना भी सही है, मतलब सही आंसर क्या है? उपरोक्त सभी। डिजिटल कक्षा जो है उसकी बात की जा रही है, में शिक्षक सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? दूरस्थ प्रणाली शिक्षण प्रौद्योगिकी सुविधा प्रदान करने वाला, कक्षा की निगरानी करना, डिजिटल शिक्षा है ना, आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देना। देखो डिजिटल कक्षा में सुविधा प्रदान करने वाला है और कुछ नहीं हो। साला ताकि खाली स्थान होने की संभावना है। देखो बेरोजगार हो सकता है, सार्वजनिक सहायता की आवश्यकता के प्रति संवेदनशील, असामाजिक गतियों में व्यस्त होना, उपरोक्त सभी। देखो बेरोजगार भी हो सकता है, सार्वजनिक सहायता की आवश्यकता के लिए प्रति संवेदनशील, सार्वजनिक सहायता की आवश्यकता के प्रति, बिल्कुल बिल्कुल ये भी हो सकता है। Vulnerable to the requirement of public assistance, मतलब कहना चाहिए जितने भी सामाजिक जो सुविधाएं मिलती है उसके प्रति संवेदनशील, असामाजिक गतिविधियों में व्यस्त भी हो सकता है। सही आंसर क्या है? संप्रेषण में संदेशों के ग्रहण करने में सबसे बड़ी बाधा है। ठीक है, संप्रेषण में संदेशों को ग्रहण करने में सबसे बड़ी बाधा है श्रोताओं की अभिवृत्ति, ऑडियंस एटीट्यूड, श्रोताओं का ज्ञान, श्रोताओं की शिक्षा, श्रोताओं की आय। संदेशों को ग्रहण सबसे बड़े श्रोताओं के एटीट्यूड, ये मेन चीज है। जब तक श्रोता समझेगा नहीं कि मैं जो है आ, मेरे में ये चीज़ की कमी है या फिर मैं कुछ सीखने आया हूँ, तो जब तक वो अपने आप को नीचे नहीं रखेगा, अपना ईगो को नीचे नहीं रहेगा, तब तक वो सही चीज़ को नहीं समझ पाएगा। इसीलिए बहुत सारे जो कक्षा में विद्यार्थी बैठे रहते हैं, शिक्षक वहाँ समझाते हैं, लेकिन शिक्षक विद्यार्थी समझते हैं कि तो हमने पढ़ लिया है, इसलिए वो ध्यान नहीं देते, बाद में उसी चीज़ में चूक जाते हैं। जैसे आप भी यहाँ पर ऐसा कर रहे हो, हो सकता है आप भी यही कर रहे हो।
शिक्षण को प्रभावित करने वाली शिक्षक के अभिव्यक्ति के पक्ष से संबंधित है, ठीक है। शिक्षण को प्रभावित करने वाली शिक्षक की वृद्धि, शिक्षक एटीट्यूड, ठीक है, किससे जो है संबंधित है ये देखते हैं हम। भावात्मक पक्ष, अफेक्टिव डोमेन, संज्ञानात्मक पक्ष, सामाजिक पक्ष, मनोज्ञानात्मक पक्ष, ये भावात्मक पक्ष से संबंधित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ध्यान के खाली स्थान ध्यान के बाह्य कारक का एक उदाहरण है। देखिए, it is example external factor of attention. खाली स्थान स्मृति विस्मरण प्रतिस्पर्धा की भावना ध्यान के बाह्य कारक, ये प्रतिस्पर्धा की भावना है। सही आंसर है सी। स्वयं के साथ संचार खाली स्थान कहलाता है, तो स्वयं के साथ संचार कहलाता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन अर्थात अंतर्वैयक्तिक। तो ये रहा बाल विकास का ये अस्सी क्वेश्चंस, सॉरी तीस क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो नीचे कमेंट कीजिए। बाकी सीखते रहिए, पढ़ते रहिए, देखते रहिए वीडियो, और जीवन में आप जरूर एक दिन सक्सेस होंगे। धन्यवाद।